जिन्दगी में यही कोशिश होनी चाहिए कि आप किसी की समस्या का नहीं बल्कि समाधान का हिस्सा बने हालात जब हद से जादा विप्रित हो जाते हैं तो इंसान के पास एक ही विकल्प होता है तिल को कठोर और खुद को मजबूत बनाए जिन्दगी में सबसे खुबसूरत एहसास होता है किसी की खुशी का कारण बनना जिन्दगी में समस्याई कभी खत्म नहीं होंगी आपको ही इनसे लणने का हुनर सीखना होगा वक्त अच्छा हो या फिर बुरा गुजर ही जाता है लेकिन बातें और लोग हमेशा याद रहते हैं कोई आपके साथ बुरा करता है तो शान्त रहिए क्योंकि जिन्हें आप जवाब नहीं देते उन्हें भगवान जवाब देते हैं परिवर्तन बहुत कष्टदाई होता है लेकिन उतना ही आवश्चक भी होता है मन से अमीर रहे धन तो आता जाता रहेगा समय का चक्र बहुत तेज सलता है इसलिए ना ही अपने बल का एहंकार करें और ना ही अपने धन का एहंकार करें हारने के बाद कहानी खत्म नहीं होती बल्कि एक नया अध्याय शुरू होता है एहंकार के लिए नहीं बल्कि आत्म सम्मान के लिए कभी कभी कुछ लोगों का साथ चोड़ देना ही बहतर होता है लोगों ने समझाया है कि वक्त बदलता है और वक्त ने बताया है कि इंसान भी बदलते हैं धैरी ही है जो जिन्दकी के किताब के पन्नों को बांध के रखता है जिन्दगी में हिम्मत रखो और आगे बढ़ो क्योंकि ताने तो भगवान को भी मिलते हैं आप तो एक इंसान हो केवल संगर्स में ही इंसान अकेला होता है सफलता के बाद तो पूरी दुनिया ही साथ होती है जेवन में अगर कुछ मोल लेवान है तो वो आत्म सब्मान है